Hindi Madhyam Ki Pathshala में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम NCERT के कक्षा 9वीं के गणित के अध्याय 2 बहुपद की प्रशनावली 2.2 के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न एक भाग एक, निम्नलिखित पर बहुपद पाँच गुणा एक्स माइनस चार गुणा एक्स की घात दो धन तीन के मान को ज्ञात कीजिए। कहाँ पर हमें मान ज्ञात करना है? एक्स बराबर जीरो पर। इसे हल करते हैं। हमें दिया हुआ है पी एक्स बराबर पाँच गुणा एक्स माइनस चार गुणा एक्स की घात दो धन तीन और हमें x बराबर जीरो पर इसका पी एक्स का मान ज्ञात करना है। तो हम पी एक्स में x का मान क्या रख देंगे? जीरो। तो हमें ज्ञात करना है p का मान जी x बराबर जीरो पर। तो जहां जहां x है वहां वहां हम क्या रख देंगे? जीरो। तो यहाँ पे हम रख देंगे पाँच गुणा जीरो माइनस चार गुणा जीरो की घात दो धन तीन। पाँच गुणा जीरो क्या हो जाएगा दोस्तों? जीरो। चार गुणा जीरो की घात दो क्या हो जाएगी? जीरो धन तीन। जीरो इधर आ गया शून्य, माइनस चार गुणा जीरो भी क्या हो जाएगा हमारा? शून्य। तीन तीन हो जाएगा। जीरो माइनस जीरो धन तीन, ये क्या आ जाएगा हमारा? तीन। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा हमारा तीन। प्रश्न एक भाग दो, इस भाग में हमें x बराबर माइनस एक पर बहुपद का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम x बराबर क्या रख देंगे? माइनस एक। हमें दिया हुआ है पी एक्स बराबर पाँच एक्स माइनस चार गुना एक्स की घात दो धन तीन। तो यहाँ पर हम पी एक्स में क्या रख देंगे? x बराबर माइनस एक। एक्स की एक्स का मान रख देंगे माइनस एक। तो पाँच गुणा माइनस एक माइनस चार गुणा एक्स की घात दो है तो माइनस एक की घात दो धन तीन। पाँच गुणा माइनस एक क्या हो जाएगा दोस्तों? माइनस पाँच। माइनस चार, माइनस चार को माइनस चार लिख दिया हमने, गुणा में माइनस एक की घात दो, माइनस एक की घात दो क्या हो जाएगा? एक धन तीन रख दिया हमने। माइनस पाँच माइनस पाँच हो गया। माइनस चार गुणा एक ये क्या हो जाएगा? माइनस चार धन तीन। अब इसको हल करेंगे तो माइनस चार माइनस पाँच माइनस चार और धन तीन ये क्या हो जाएगा हमारा? माइनस छः। यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न एक भाग तीन, यहाँ पर हमें बहुपद का x बराबर दो पर मान ज्ञात करना है। तो हम x का मान क्या रख देंगे? दो। हमें px दिया हुआ है, px में हम x का मान क्या रख देंगे? दो। हमने x का मान दो रख दिया तो ये क्या हो जाएगा? पाँच गुणा दो माइनस चार गुणा दो की घात दो धन तीन। पाँच गुणा दो क्या हो जाएगा? दस। चार दो की घात दो क्या हो जाएगा? ये भी चार और तीन को ऐसे ही लिख दिया हमने। तो दस को ऐसे ही लिखा। चार गुणा चार क्या हो जाएगा? सोलह। चार गुणा चार हो गया सोलह और तीन को हमने ऐसे ही रख दिया। अब हम इसे हल करेंगे दस माइनस सोलह धन तीन, तो दस और तीन तेरह में से सोलह गए तो माइनस तीन। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा माइनस तीन।
प्रश्न दो, निम्नलिखित बहुपदों में से प्रत्येक बहुपद के लिए P0, P1 और P2 के मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर हमें py दिया हुआ है y की घात दो माइनस वाई धन एक। तो यहाँ पर हमें क्या करना है दोस्तों, बहुपद में y का मान जीरो रखना है, एक रखना है और दो रखना है और बहुपद के मान ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले हम y का मान जीरो रखेंगे। तो py में y का मान जीरो रखते हैं तो p0 का मान हमें ज्ञात होगा। वाई स्क्वायर क्या हो जाएगा, जीरो स्क्वायर माइनस वाई क्या हो जाएगा, माइनस जीरो धन एक। जीरो का स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारा, शून्य का स्क्वायर शून्य, शून्य दूसरा शून्य हमारा शून्य है और धन एक, तो ये उत्तर हो जाएगा हमारा एक। अब देखते हैं P1, यहाँ पे हम y का मान क्या रख देंगे, एक रख देंगे। तो हम अपने बहुपद में y का मान एक रखेंगे तो y स्क्वायर हो जाएगा एक का स्क्वायर माइनस वाई मतलब एक धन एक, एक का स्क्वायर क्या होता है दोस्तों, एक ही होता है। फिर एक एक हो रह जाएगा, फिर आखिरी वाला धन एक भी एक रह जाएगा, एक में से एक गया, बचा हमारा एक, तो हमारा उत्तर होगा एक। अब हमें P दो का मान ज्ञात करना है, तो हम y का मान क्या रख देंगे दोस्तों, दो। तो वाई स्क्वायर क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर माइनस वाई, दो y की जगह दो रख देंगे और धन एक, दो का स्क्वायर हमारा क्या हो जाएगा चार, और दो हमारा दो होगा और धन एक, चार में से दो गए तो बचे दो, धन एक तो तीन, तो उत्तर होगा हमारा इस प्रश्न का तीन। तो इस तरह हमने P0, P1 और P2 तीनों चीजों का मान ज्ञात किया। प्रश्न दो भाग दो, यहाँ पर भी हमें P0, P1 और P2 का मान ज्ञात करना है। बहुपद हमें दिया गया है दो धन टी धन दो गुणा टी की घात दो माइनस टी की घात तीन। तो यहाँ पर हमें टी का मान जीरो, टी का मान एक और टी का मान दो रख के पी टी के मान ज्ञात करने हैं। तो हम पहले टी का मान क्या रखेंगे, जीरो रखेंगे। तो टी का मान जीरो रखेंगे तो दो तो दो ही होगा हमारा, टी की जगह क्या रख देंगे हमारा जीरो शून्य, फिर दो गुणा टी की घात दो, तो टी की घात दो मतलब शून्य की घात दो माइनस टी की घात तीन मतलब जीरो की घात शून्य की घात तीन, तो दो हमारा दो हो जाएगा, शून्य शून्य रहेगा, दो गुणा शून्य की घात दो मतलब शून्य की घात दो भी क्या हो जाएगा शून्य, तो ये भी हमारा क्या हो जाएगा दो गुणा शून्य, और अंत में शून्य की घात तीन क्या हो जाएगा शून्य। तो अब हम देखते हैं दो गुणा शून्य भी क्या हो जाएगा हमारा शून्य, तो दो धन शून्य धन शून्य माइनस शून्य, ये हमारा क्या उत्तर आ जाएगा दो। अब हम दूसरा भाग देखते हैं जहां पर हमें p का मान, t का मान क्या रखना है एक, t का मान हमें रखना है एक, तो दो हमारा दो रहेगा, t की जगह हम एक रख देंगे, दो गुणा टी की घात दो है तो एक की घात दो हो जाएगा, माइनस टी की घात तीन है तो एक की घात तीन हो जाएगा, दो हमारा दो ही रहेगा, एक एक हो जाएगा, दो गुणा एक की घात दो यानी कि एक की घात दो क्या होगा, एक ही रहेगा, तो दो गुणा एक माइनस एक की घात तीन, ये भी क्या होगा, एक। अब हम इसको हल करेंगे तो हमारा दो गुणा एक क्या हो जाएगा, दो, तो दो धन एक धन दो माइनस एक, तो ये उत्तर हो जाएगा हमारा चार। अब हम तीसरा भाग देखते हैं जहाँ पर हमें t का मान दो रखना है, तो दो की जगह दो आ जाएगा, t की जगह दो रख देंगे, दो गुणा t की घात दो मतलब दो की घात दो माइनस t की घात तीन मतलब दो की घात तीन, तो दो तो दो हो जाएगा, फिर दूसरा दो दो रहेगा हमारा, फिर दो गुणा दो की घात दो क्या हो जाएगा, चार, फिर माइनस दो की घात तीन क्या हो जाएगा हमारा, आठ। अब हम इसे हल कर लेते हैं, दो धन दो धन आठ माइनस आठ, क्योंकि दो गुणा चार क्या हो जाएगा, आठ, आठ में से आठ गया तो हमारा बचा दो धन दो चार। ये हमारा इस प्रश्न का उत्तर होगा। प्रश्न दो भाग तीन, यहाँ पर हमें पी जीरो, पी एक और पी दो का मान ज्ञात करना है और पी एक्स हमें दे रखा है एक्स की घात तीन, तो यहाँ पे हमें एक्स का मान जीरो, एक और दो रखेंगे हम। तो पहले हम एक्स का मान जीरो रखते हैं, तो एक्स का मान जीरो रखा तो जीरो की घात तीन, एक्स क्यूब, जीरो की घात तीन, जीरो की घात तीन क्या होता है, जीरो, शून्य ही होता है, तो ये हमारा उत्तर होगा। दूसरे भाग में हमें x का मान क्या रखना है, एक, तो p में x का मान एक रखेंगे तो एक्स क्यूब मतलब एक की घात तीन, एक की घात तीन क्या हो जाएगा, एक, ये हमारा उत्तर होगा। फिर हमें रखना है x का मान दो, तो p में x का मान दो रखेंगे, x की घात तीन है तो दो की घात तीन हो जाएगा, दो की घात तीन क्या होता है, आठ, तो ये हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा। प्रश्न दो भाग चार, यहाँ पर भी हमें पी जीरो, पी एक और पी दो का मान ज्ञात करना है। पी एक्स हमें दे रखा है एक्स माइनस वन गुणा एक्स धन एक, तो पहले हम x का मान शून्य रखेंगे, फिर एक रखेंगे और फिर दो रखेंगे। तो पहले हम x का मान क्या रख लेते हैं, शून्य रख लेते हैं। तो x का मान हमने शून्य रखा तो x माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो माइनस वन, और x प्लस वन क्या हो जाएगा, zero plus one, zero minus one क्या हो जाएगा हमारा, माइनस वन, जीरो प्लस वन क्या हो जाएगा, प्लस वन, माइनस वन का गुणा एक से करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस एक, तो ये हमारा उत्तर होगा। अब हम x का मान रखेंगे एक, x का मान एक रखते हैं तो x माइनस वन क्या हो जाएगा, one minus one, x plus one क्या हो जाएगा, x धन एक, एक धन एक, एक माइनस एक क्या हो जाएगा, जीरो, एक धन एक क्या हो जाएगा, दो, जीरो का गुणा दो से करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, जीरो यानी कि शून्य, ये हमारा उत्तर होगा। अब हम x का मान क्या रखेंगे, दो, x का मान दो रखते हैं तो x माइनस वन क्या हो जाएगा, दो माइनस एक, दो माइनस एक, और x धन एक क्या हो जाएगा, दो धन एक, दो माइनस एक क्या होता है हमारा, एक, और दो धन एक क्या हो जाएगा, तीन, और एक गुणा तीन क्या हो जाएगा हमारा, तीन, तो इसका उत्तर होगा हमारा तीन।
प्रश्न तीन, सत्यापित कीजिए दिखाए गए मान निम्नलिखित स्थितियों में संगत बहुपद के शून्यक हैं अथवा नहीं। तो हमें बताना है यहाँ पर x बराबर माइनस एक बटा तीन दिए गए बहुपद px बराबर तीन एक्स धन एक का शून्यक है अथवा नहीं। इसे हम हल करते हैं। X बराबर माइनस एक बटा तीन का मान अगर हम बहुपद में रख देते हैं px में और अगर हमें शून्य मिलता है, उस स्थिति में हम कहेंगे कि x बराबर माइनस एक बटा तीन जो है वो हमारे px का शून्यक है। तो हम इसे हल करते हैं, x बराबर माइनस एक बटा तीन रखते हैं बहुपद में, तो तीन x की जगह क्या रखेंगे, माइनस एक बटा तीन धन एक, तीन गुणा माइनस एक बटा तीन, ये क्या हो जाएगा, तीन से तीन कटेगा, माइनस एक, माइनस एक धन एक, माइनस एक धन एक क्या हो जाएगा, शून्य। तो अब हमें शून्य मिला, इसका मतलब कि हाँ माइनस एक बटा तीन दिए गए बहुपद का शून्यक है। तो हमारा उत्तर क्या होगा, हाँ माइनस एक बटा तीन बहुपद का एक शून्यक है। प्रश्न तीन भाग दो, यहाँ हमें बताना है x बराबर चार बटे पाँच जो है दिए गए बहुपद px बराबर पाँच गुणा x माइनस पाई का शून्यक है अथवा नहीं। तो इसको हल करने के लिए हमें क्या करना होगा, x बराबर चार बटे पाँच को हम किस में रख देंगे, px में। तो px हमारा क्या है, पाँच गुणा x माइनस पाई, तो x की जगह हम क्या रख देंगे, चार बटे पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच गुणा चार बटे पाँच माइनस पाई, पाँच से पाँच कटेगा तो बचेगा हमारा चार, तो ये हो जाएगा चार माइनस पाई। क्या चार माइनस पाई शून्य है? नहीं है, तो ये शून्य नहीं, शून्य नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका निष्कर्ष क्या हुआ कि x बराबर चार बटे पाँच दिए गए px का शून्यक नहीं है। तो इसका उत्तर क्या होगा, चार बटे पाँच दिए गए बहुपद का एक शून्यक नहीं है। तो इसका उत्तर है शून्यक नहीं है। प्रश्न तीन का भाग तीन, यहाँ पर हमें देखना है x बराबर एक और x बराबर माइनस एक, क्या ये दिए गए बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस एक का शून्यक है अथवा नहीं। तो पता करने के लिए पहले हम x बराबर एक रखेंगे हमारे दिए गए बहुपद px में। तो दिया गया बहुपद px क्या है, x की घात दो माइनस एक, तो यहाँ पर x का मान हम क्या रखेंगे, एक, तो एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, एक की घात दो माइनस एक, एक की घात दो क्या होता है, एक, एक माइनस एक क्या मिलेगा हमें, शून्य, हमें शून्य मिला। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि दिया गया x बराबर एक हमारे दिए गए बहुपद px का शून्यक है। तो हमारा उत्तर क्या हो गया, हाँ एक बहुपद का एक शून्यक है। अब हम इसके दूसरे भाग की चर्चा करते हैं। यहाँ पर x बराबर माइनस एक पूछा गया है कि दिए गए बहुपद px का शून्यक होगा अथवा नहीं। तो हम x का मान क्या रख देंगे, माइनस एक। x का मान हम माइनस एक रखेंगे तो x की घात दो क्या हो जाएगा, माइनस एक की घात दो, माइनस एक तो है ही, माइनस एक की घात दो क्या हो जाएगा, एक, एक माइनस एक क्या हो जाएगा? जीरो। तो ये भी हमें शून्य मिला। इसका मतलब x बराबर माइनस एक भी दिए गए बहुपद px का शून्यक है। तो हमारा उत्तर क्या होगा? हाँ, माइनस एक भी दिए गए बहुपद का एक शून्यक है। प्रश्न तीन के भाग चार में हमसे पूछा गया है क्या x बराबर माइनस एक और x बराबर दो दिए गए बहुपद x धन एक गुणा x माइनस दो का शून्यक है अथवा नहीं। तो हम पहले इसके पहले भाग को देखते हैं, x बराबर माइनस एक रखते हैं, px में x बराबर माइनस एक रखते हैं तो x धन एक क्या हो जाएगा? माइनस एक धन एक, क्योंकि x का मान हमें क्या रखना है? माइनस एक गुणा x माइनस दो है तो क्या हो जाएगी? माइनस एक गुणा माइनस दो, माइनस एक धन एक क्या हो जाएगा? शून्य, माइनस एक माइनस दो क्या हो जाएगा? माइनस तीन। शून्य में किसी भी चीज़ का गुणा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? शून्य। तो हमें मिला शून्य। इसका मतलब क्या है? X बराबर माइनस एक बहुपद का एक शून्य है। तो ये हमारे इस भाग का उत्तर होगा। अब दूसरा भाग देखते हैं जहां पर हमें क्या रखना है? X बराबर दो, x बराबर हमें दो रखना है। तो क्या है हमारा x धन एक, तो x धन एक क्या हो जाएगा? दो धन एक गुणा x माइनस दो है तो ये क्या हो जाएगा? दो माइनस दो, दो धन एक क्या हो जाएगा? तीन, दो माइनस दो क्या हो जाएगा? शून्य, तीन गुणा शून्य क्या हो जाएगा? शून्य। तो यहाँ पे भी हमें क्या मिला? शून्य। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि x बराबर दो भी दिए गए बहुपद का एक शून्यक है। तो ये हाँ, दो भी बहुपद का एक शून्यक है। प्रश्न तीन के भाग पांच में हमें पूछा है क्या x बराबर जीरो दिए गए बहुपद px बराबर x की घात दो का शून्यक होगा अथवा नहीं। इसे हल करते हैं हम। अब हमें इसको हल करने के लिए x का मान शून्य रखना होगा px में। Px क्या दे रखा है हमें? X की घात दो। तो x की घात दो क्या हो जाएगा हमारा? शून्य की घात दो, क्योंकि x का मान हमें क्या रखना है? शून्य। शून्य की घात दो क्या होता है? शून्य। तो शून्य की हमें क्या मिला? शून्य। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि x बराबर जीरो दिए गए बहुपद px बराबर एक्स स्क्वायर का एक शून्यक है। तो हमारा उत्तर क्या होगा? हाँ, जीरो बहुपद का एक शून्यक है। प्रश्न तीन का भाग छह, यहाँ हमें पता करना है कि x बराबर माइनस एम बटा एल क्या दिए गए बहुपद px बराबर एल एक्स धन m का शून्यक है अथवा नहीं है। तो इसे हम हल करने के लिए x का मान क्या रखेंगे? माइनस एम बटा एल। कहाँ रखेंगे? Px में। Px हमें क्या दे रखा है? L गुना x धन m। तो हम यहाँ पर x का मान क्या रख देंगे? माइनस एम बटा एल। तो L तो L हो जाएगा, x की जगह हम क्या रख देंगे? माइनस एम बटा एल। X की जगह रखा हमने माइनस एम बटा एल और m m हो गया हमारा। L से L कटेगा, बचेगा हमारा माइनस एम, तो माइनस एम धन एम धन एम, माइनस एम से एम गया, बचा हमारा शून्य। तो हमें क्या मिला? शून्य। तो शून्य मिला हमें, तो हम कह सकते हैं कि x बराबर माइनस एम बटा एल दिए गए बहुपद px का एक शून्यक है। तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? हाँ, माइनस एम बटा एल बहुपद का एक शून्यक है।
प्रश्न तीन भाग सात, यहाँ पे हमें बताना है कि x बराबर माइनस एक बटा अंडर रूट तीन और दो बटा अंडर रूट तीन, क्या ये दिए हुए बहुपद px बराबर तीन गुणा x की घात दो माइनस एक का शून्यक है अथवा नहीं। तो यहाँ पर हमें x के दो मानों के बारे में पूछा गया है, तो हम x के दोनों मानों को एक एक करके बहुपद px में रखकर देखेंगे कि क्या वो उसका शून्यक है अथवा नहीं। सबसे पहले हम देखते हैं कि x बराबर माइनस एक बट्टा रूट तीन जो है दिए गए बहुपद का शून्यक है कि नहीं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, x का मान माइनस एक बटा रूट तीन कहाँ रख देंगे, दिए गए बहुपद में। तो दिए गए बहुपद में हम रख देंगे x बराबर माइनस एक बटा रूट तीन, तो तीन तो तीन हो जाएगा गुना एक्स स्क्वायर, तो x की जगह हम क्या रख देंगे माइनस एक बटा रूट तीन, फिर माइनस एक दिया गया है, तो माइनस एक बटा रूट तीन का स्क्वायर की घात दो क्या हो जाएगा एक बटा तीन, तो उसको हमने लिख दिया एक बटा तीन, तो ये हो गया तीन गुणा एक बटा तीन, तीन से तीन कटेगा हमें एक मिलेगा, माइनस एक, तो तीन से तीन कटा हमें क्या मिला एक, एक मिल गया, माइनस एक यहाँ आ गया, एक में से एक गया तो क्या मिला हमें शून्य, तो हमें मिला शून्य। तो हम कह सकते हैं कि दिया गया x बराबर माइनस एक बटा रूट तीन दिए गए बहुपद px का एक शून्यक है। ये हमारा इस भाग का उत्तर है। दूसरा भाग देख लेते हैं जहां पर हमें x बराबर दो बटा रूट तीन रखना है। तो हम दिए गए बहुपद में x बराबर दो बटा रूट तीन रख देंगे, तो तीन गुणा x की घात दो है तो x को हमने क्या रख देंगे दो बटा रूट तीन, दो बटा रूट तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, दो बटा रूट तीन की घात दो क्या हो जाएगा चार बटा तीन, और तीन जो पहले से ही था माइनस एक जो पहले से ही था, तीन से तीन कटेगा यहाँ पर बचेगा हमारा चार, तो चार माइनस एक कितना होता है तीन, तीन शून्य नहीं है, तो x बराबर दो बटा रूट तीन जो हमें दिया गया है उसको बहुपद में रखने पर हमें शून्य नहीं मिलता है, शून्य नहीं मिलता है तो हमारा उत्तर क्या होगा दो बटा रूट तीन दिए गए बहुपद का शून्यक नहीं है, नहीं है। तो यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है। प्रश्न तीन भाग आठ, हमें यहाँ बताना है कि x बराबर एक बटा दो दिए गए बहुपद px बराबर दो गुणा x धन एक का एक शून्यक है अथवा नहीं। तो हम देख लेते हैं, इसको हल करने के लिए हम क्या करते हैं, x बराबर एक बटा दो दिए गए बहुपद में हम रख देंगे। तो यहाँ पर हम x बराबर क्या रख देंगे एक बटा दो, तो दो गुणा x है तो दो गुणा एक बटा दो धन एक, दो, दो में से दो गए तो बचा हमारा एक, तो यहाँ पर हमने लिख दिया एक, एक धन एक ये क्या होता है दो, दो शून्य के बराबर नहीं है। तो दिए गए बहुपद में x बराबर एक बटा दो रखने पर हमें शून्य नहीं प्राप्त हुआ, तो हमारा उत्तर क्या होगा दोस्तों, एक बटा दो दिए गए बहुपद का एक शून्यक नहीं है। यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है।
प्रश्न चार भाग एक, निम्नलिखित स्थितियों में प्रत्येक स्थिति में बहुपद का शून्य ज्ञात कीजिए। तो हमें दिए गए बहुपद का शून्य ज्ञात करना है। क्या बहुपद हमें दिया गया है? पी एक्स बराबर एक्स धन पाँच। तो जैसा कि हमने परिचय में पढ़ा था, बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए हमें बहुपद समीकरण में पी एक्स बराबर शून्य को हल करके एक्स का मान ज्ञात करना होगा। तो हमें पी एक्स बराबर क्या रखना होगा? शून्य। और फिर जो हमारा एक्स का मान होगा वही हमारे बहुपद का शून्य कहलाएगा। तो हम दिए गए बहुपद में पी एक्स बराबर क्या रख लेते हैं? शून्य। पी एक्स हमें कितना दे रखा है? एक्स धन पाँच। तो एक्स धन पाँच कितना हो गया? शून्य। तो एक्स का मान कितना आ गया? माइनस पाँच, ऋण के पाँच। यही हमारा उत्तर है इस प्रश्न का। प्रश्न चार भाग दो, यहाँ पर भी हमें दिए गए बहुपद का शून्य ज्ञात करना है। क्या बहुपद हमें दिया गया है यहाँ पर? पी एक्स बराबर एक्स माइनस पाँच। जैसा कि हमने परिचय में पढ़ा था, एक बार फिर देख लेते हैं। बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए हमें बहुपद समीकरण में पी एक्स बराबर जीरो को हल करके एक्स का मान ज्ञात करना होगा। तो हमें दिए गए बहुपद में हम पी एक्स बराबर क्या रख देंगे? शून्य। पी एक्स हमें कितना दे रखा है? एक्स माइनस पाँच। तो इसको किसके बराबर रखा हमने? शून्य के। तो हल करने पर हमें क्या मिला? एक्स बराबर पाँच। यही हमारा उत्तर है इस प्रश्न का। प्रश्न चार भाग तीन, यहाँ पर भी हमें दिए गए बहुपद का शून्य ज्ञात करना है। क्या बहुपद हमें दिया गया है यहाँ पर? पी एक्स बराबर दो गुना एक्स धन पाँच। जैसा कि हमने परिचय में पढ़ा था, बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए बहुपद समीकरण में हम पी एक्स बराबर जीरो रखते हैं और हल करके एक्स का मान ज्ञात करना होगा। तो हम दिए गए बहुपद में पी एक्स बराबर कितना रख देंगे? शून्य। तो पी एक्स का कितना दे रखा है हमें? दो गुणा एक्स धन पाँच। इसको हमने किसके बराबर रखा? शून्य के। तो दो एक्स बराबर कितना हो जाएगा? माइनस पाँच। एक्स बराबर कितना हो जाएगा? माइनस पाँच बटा दो। तो यही हमारा उत्तर होगा इस प्रश्न का। दिए गए बहुपद का शून्य क्या होगा? एक्स बराबर माइनस पाँच बटा दो। प्रश्न चार भाग चार, इस भाग में भी हमें बहुपद का शून्य ज्ञात करना है। कौन क्या बहुपद हमें दिया गया है? पी एक्स बराबर तीन एक्स माइनस दो। जैसा कि परिचय में हमने पढ़ा था, बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए बहुपद समीकरण में हम पी एक्स बराबर शून्य रखेंगे और एक्स का मान ज्ञात करेंगे। तो हम पी एक्स बराबर कितना रख देंगे? शून्य। पी एक्स कितना दे रखा हमें? तीन गुना एक्स माइनस दो। इसको हमने किसके बराबर रखा? शून्य के। तो तीन एक्स बराबर क्या हो गया? दो। एक्स बराबर कितना मिल गया हमें? दो बटा तीन। तो यही हमारा जो मान है एक्स का, ये क्या कहलाएगा? हमारे दिए गए बहुपद पी एक्स का शून्यक।
प्रश्न चार भाग पाँच, दिए गए बहुपद का शून्य ज्ञात कीजिए। बहुपद हमें दिया गया है पी एक्स बराबर तीन गुना एक्स। जैसा कि हमने परिचय में पढ़ा था, बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए बहुपद समीकरण में हमें पी एक्स बराबर शून्य को हल करके एक्स का मान ज्ञात करना होगा। तो हम दिए गए बहुपद के बराबर किसको रख देंगे, शून्य के। पी एक्स कितना दे रखा है हमें, तीन एक्स। तीन एक्स बराबर कितना हो गया, शून्य। एक्स बराबर क्या हो गया, शून्य बट्टा तीन। तो एक्स बराबर हमें कितना मिला, शून्य। तो यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है, x बराबर शून्य जो है दिए गए बहुपद पी एक्स बराबर तीन एक्स का शून्यक। प्रश्न चार भाग छह, यहाँ हमें बताना है दिए गए बहुपद का शून्य क्या होगा। क्या हमें बहुपद दिया गया पी एक्स बराबर ए एक्स, जहाँ पर ए जीरो के बराबर नहीं है, शून्य के बराबर नहीं है। जैसा कि हमने परिचय में पढ़ा था, बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, बहुपद समीकरण में पी एक्स बराबर शून्य रखते हैं और एक्स के मान को ज्ञात करते हैं। तो हम दिए गए बहुपद पी एक्स को शून्य के बराबर रख देंगे। पी एक्स हमें कितना दे रखा है, ए एक्स शून्य के बराबर हो गया, एक्स बराबर क्या हो गया, शून्य बटा एक, यानी कि शून्य। तो x बराबर शून्य ही जो है हमारे दिए गए बहुपद पी एक्स बराबर ए एक्स का शून्यक है। यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है। प्रश्न चार भाग सात, दिए गए बहुपद का शून्य ज्ञात करना है। बहुपद हमें क्या दे रखा है, पी एक्स बराबर सी एक्स धन डी, सी का मान शून्य नहीं होगा, सी और डी वास्तविक संख्याएं हैं। जैसा कि हमने परिचय में पढ़ा था, बहुपद पी एक्स का शून्य ज्ञात करने के लिए हमें क्या करना है, बहुपद समीकरण में पी एक्स बराबर शून्य रखना है और उसको हल करके एक्स का मान ज्ञात करना है। तो हम दिए गए बहुपद में पी एक्स बराबर शून्य रख देंगे। पी एक्स हमें कितना दे रखा है, सी एक्स धन डी, इसको हमने किसके बराबर रख दिया, शून्य के। तो सी एक्स बराबर कितना हो गया, माइनस डी, एक्स बराबर कितना हो गया, माइनस डी बटा सी। तो एक्स बराबर माइनस डी बटा सी जो है वो दिए गए बहुपद पी एक्स का क्या है, शून्य। और यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं, ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियोस का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। धन्यवाद दोस्तों।